Hello friends, welcome back to my channel. और आज मैं लेकर आई हूँ महाराष्ट्र की ट्रेडिशनल और फेमस डिश बेसन पिठला। तो इसे कहीं कहीं पे बेसन gthan भी कहते हैं। तो चलिए हम रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हम लेंगे 50 ग्राम बेसन, चम्मच से कहें तो चार टेबल स्पून बेसन है। इसे हम थोड़ा थोड़ा पानी डालकर पहले इस तरह से गाढ़ा बैटर बनाएँगे और इसके बाद इसमें हम आधा ग्लास पानी डाल देंगे और इस तरह से इसे पतला सा हम बैटर बना लेंगे। इसके बाद हम गैस पर पैन चढ़ाएँगे और पैन में डालेंगे एक चम्मच जीरा, एक चम्मच राई दाना और चुटकी भर हींग। इसे हम हल्का सा पका लेंगे जब तक क्रैकल ना हो जाए और डालेंगे सात से आठ Curry leaves. इन्हें भी हम हल्का सा चलाते हुए पका लेंगे। इसके बाद डालेंगे एक मीडियम साइज़ की प्याज, जिसे मैंने बारीक काट लिया है और इसे भी हम थोड़ा सा ट्रांसलूसेंट होने तक पका लेंगे। जैसे ही प्याज ट्रांसलूसेंट हो जाए तो इसमें अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट डाल देंगे और उसे भी पका लेंगे। इसके बाद ये मेरे पास है आधा कप शिमला मिर्च। अगर आपके पास शिमला मिर्च ना हो तो आप spring onion भी डाल सकते हैं और इन दोनों के बिना भी बना सकते हैं। तो इसे भी हम इस तरह से एक दो मिनट पकाएँगे। इसके बाद इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर को अच्छे से आप इस तरह से चलाते हुए पका लें ताकि इसका थोड़ा सा कच्चापन निकल जाए। तो ये देखिए मसाले हमारे अच्छे से पक गए हैं। अब इसमें हम डालेंगे पानी। तो हमने इसमें डेढ़ गिलास पानी डाला है और आधा गिलास पानी हमने बैटर बनाने में डाला था। तो टोटली हमने दो गिलास पानी का इस्तेमाल किया है। अब इसमें हम डाल देंगे स्वादानुसार नमक और एक नींबू का रस और इसे ढक देंगे। तो ये देखिए पाँच मिनट ढकने के बाद में हमारा जो ये मसाले वाला पानी है इसमें अच्छे से उबाल आ रही है। तो अब हम एक हाथ से इस पानी को चलाते जाएँगे और एक हाथ से इसमें बेसन वाला बैटर डालते जाएँगे और इस तरह से इसे कंटिन्यूसली हमें चलाना है ताकि इसमें कोई लम्स ना आए। और चलाते हुए जब हमारा ये बैटर कुछ गाढ़ा हो जाएगा तब हम इसे कुछ देर के लिए और पकाएँगे। तो ये देखिए हमारा बैटर अब पहले से गाढ़ा हो गया है और इसमें उबाल भी आ गई है। तो अब इसे हम ढक देंगे पाँच मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पे। और पाँच मिनट के बाद देखिए हमारा जो ये पिठला है काफ़ी गाढ़ा हो गया है। तो बस हमें इसी तरह का पिठला चाहिए और इसमें हम डाल देंगे खूब सारी धनिया। इसका टेस्ट इसमें बहुत अच्छा लगता है। और अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और तैयार है हमारा बेसन का पिठला। ये बहुत ही स्वादिष्ट बनता है और आप इसे एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई करें। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें, बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दें। Thank you.